हेलो हैज के सुमआफट Dostarem Khan आज आज आपको अस चलाना तरीयानेका चलते हैंगे होता है आप अप लोग रेयाने कर PROFisa रेते हैं औरτανे ग्रम नहीं हो रहे है और यह ज़ल्दी कट मार हा रहा है तो इसका चलाने का स़ही तरीका तो आप मुपस को आप तो जाएस वीडियो समझाएं, तो आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो आपका जादे टेम ना लेते हुए शुरू करते हैं, तो देखें हमारे पास नई परेस है, हैवल कंपनी की परेस है, अब इसे चलाने का तरीका क्या होता है, आपको दिखा देता अब होता है क्या है क्या है यहाँ पर इसका क्या होता है, इसका अंतर थर्मा स्टेड होता है, यह देखें, पर इसका क्या होता है, इसका अंतर थर्मा स्टेड होता है, यह देखें, पर इसका क्या होता है, इसका अंतर थर्मा स्टेड होता है, यह देखें, पर इसका क्या ह थोड़ा जूम करके दिखें, आप इसे थोड़ा सा यहां रखें, इसके अंदर थर्मा इस्टेड होता है, यहां पर इसका इंडिकेटर होता है, तो हम लोग करते क्या हैं, जिस टेंप हम परेज चलाते हैं, तो इस टेंप पर हम पूरी करके छोड़ देते हैं, और अब यहां पर शुरुम हो गई है, तो आप इसे चलाओगे तो यह इंडिकेटर जल जाएगा इसका, तो आप इसकी प्रेस करना सुरू कर दो, जैसा ही यह कट मार देगा यहां से, आप देखें कि आपके कपड़ों प्रेस सही हो रही है, यह नहीं है, अगर आपके लिए यह कम है, तो आप फिल्कुल आराम से हलके से घुमाईए, तो एकदम यह इंडिकेटर फिर चल जाएगा, फिर देखें आप कट लगने से पहले-पहले यह आपके प्रेस गरम हो गई या नहीं हो गई है, अगर फिर भी नहीं हो और इसने कट मार जाए तो फिर आप बिल्क की हो जाएगी नॉर्मल हो जाएगी तो फिर यो ऑटोमेटिक अपना भी यह चलू हो जाएगी और अगर आपको लग रहा है कि अभी भी हमारे हिसाब से गरम नहीं हो तो आप इसे आराम से और थोड़ा सा करके यहां पर जाए तो इसे यहां पर छोड़ देना है तो इससे आ